दोस्तों, हिंदुस्तान इलेक्ट्रोग्राफाइट लिमिटेड, जो कि HEG limited हम लोग प्यार से बोलते हैं, काफ़ी लोगों का यहाँ पे पैसा डबल ट्रिपल से लेकर कहीं गुना हुआ है और काफ़ी लोगों का इन्वेस्टर का जो पैसा है वो फंस चुका है और कोई कोई लोग को अभी भी यहाँ पे काफ़ी सारा उम्मीदें हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इसका प्रॉपर एनालिसिस, इसका फंडामेंटल एनालिसिस देखेंगे। हम लोग एनालिसिस करेंगे एक्चुअली में प्रॉब्लम कहाँ पे हुआ है और उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन किया जा सकता है कि नहीं, और उसके बाद हम लोग टेक्निकल एनालिसिस में देखेंगे कि प्रॉपर प्राइस रेंज क्या है। प्राइस रेंज एनालिसिस के बाद ही हम लोग आगे बढ़ पाएंगे और हम लोग वहाँ पे जानने के बाद, प्रॉपर प्राइस रेंज जानने के बाद हम लोग उसमें एंटर करने से क्या होगा कि हम लोग का जो रिस्क है वो घट जाएगा और जो रिवार्ड है वो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को प्रॉपर मैं मिरर एनालिसिस करके दिखाऊंगा और फंडामेंटल, फिनेंशियल, टेक्निकल उसका वेबसाइट में देख जाके भी एक चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, उसका क्लाइंट बेस, सो that आप लोग को एक कंफर्मेशन, एक कॉन्फिडेंस आ जाए इसी कंपनी के ऊपर। और यहाँ पे जो भी आपका डिसीजन है किसी के ऊपर डिपेंडेंसी हो के नहीं होना चाहिए, आपका खुद का होना चाहिए, राइट। तो आज हम लोग बात करेंगे HEG limited के ऊपर। तो आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा सो that आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपको लेके चलता हूँ HEG limited का वेबसाइट के ऊपर। तो इसका जो क्लाइंट बेस है, टाटा स्टील हो गया, सेल हो गया, पोस्को हो गया, जिंदल स्टील एंड पावर हो गया, जिंदल स्टेनलेस हो गया, बहुत अच्छा अच्छा बाहर का अगर देखा जाए तो कतार स्टील हो गया या ये वाला सऊदी अरब का कोई स्टील कंपनी हो गया, EZZ steel हो गया, बहुत कुछ लीडिंग स्टील मैन्युफैक्चरर इसके ऊपर डिपेंडेंट है। और मतलब बोल सकते हो कि डिपेंडेंट बोलना सही नहीं होगा, इसका क्लाइंट है, राइट। तो अगर यहाँ पे जैसे कि आप लोगों को पता है कि स्टील इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा करेक्शन आया हुआ है, कि डिमांड थोड़ा सा घट गया है, तो जब भी स्टील इंडस्ट्री में अच्छा खासा उछाल आएगा, उसका प्रोडक्शन फुल फेज में चलेगा, तब यहाँ पे ऑलरेडी जो भी graphite electrode manufacturing company है, उनका शेयर का वैल्यू, उनका स्टॉक का वैल्यू अपने आप बढ़ेगा। ऑलरेडी हम लोग ग्राफाइट इंडिया का स्टॉक एनालिसिस कर चुके हैं और जैसे कि आप लोग को पता है कि बहुत गिना चुना प्लेयर है ये ग्राफाइट इलेक्ट्रोड सेगमेंट में, करेक्ट। तो यहाँ पे जैसे कि हम लोग जाएंगे इसका जो मेन एनालिसिस में, आपका जो screener.com में, तो यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा कि ये वर्ल्ड का largest single site integrated graphite electrode plant है इसका, ओके। तो बहुत ये एक अच्छा खासा आपका बोल सकते हो कि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है और ये कॉम्पिटिटिव एडवांटेज इस कंपनी को बहुत आगे तक लेके जाएगा। बट ये जब 4700 3000 मतलब 4000 के ऊपर जब ट्रेड करा था, काफ़ी ओवर वैल्यूड हो चुका था, राइट। और कहाँ पे प्रॉब्लम आया है वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले मैं इसका नंबर से बात कर लेता हूँ।
का बात कर लेता हूँ। 3001 करोड़ का कंपनी है जो कि अभी के लिए एक स्मॉल कैप कंपनी है, राइट। और यहाँ पे जो डेट है 594.26 करोड़ का डेट है, ओके, और जो कि डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.17, तो इसका ज़्यादा डेट नहीं है, ये एक अच्छी बात है, करेक्ट। और यहाँ पे सबसे जो प्रोमोटर होल्डिंग है 59.62% है, जो कि कंसिस्टेंट है। आप लोग को जब नीचे जाओगे तो मैं दिखाऊंगा, तो एक कंसिस्टेंट है। और यहाँ पे जब आप लोग इन्वेस्टर्स में जाके आप लोग इसको चेक करते हो तो 2019 जून के बाद यहाँ पे जो सितंबर 2019 का मतलब लास्ट एक साल में आपका जो निकला हुआ है प्रमोटर होल्डिंग वो कंसिस्टेंट रहा है चार क्वार्टर से मैं बात कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जो पहले था 61.24 यहाँ पे सीधा आ गया है यहाँ पे। और ये वाला जितना स्टेक जो इसका बीच में जो डिफरेंस है 1.5% के आसपास का जो डिफरेंस है वो कहाँ गया, वो कंप्लीट आ गया आपका FIA के पास। यहाँ पे देखिए FIA के पास जो 6.67% का इसमें स्टेक होल्डिंग था, यहाँ पे वो 7.23 हो गया, करेक्ट। और सीधा 3% बढ़ के, लगभग 3% बढ़ के 2019 दिसंबर में 10% हो गया। उसके बाद मार्च 2020 में यहाँ पे 11, फिर यहाँ पे जून 2020 में फिर से 11। बट आप लोग देख सकते हो कि यहाँ से मार्च 2019 से जहाँ से हम लोग बेचना शुरू किए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गिर गया था, यहाँ पे जब हम लोग बेचना शुरू किए तब FIA अपना जो graphite India sorry HEG limited का उसका स्टॉक को एक्वायर करना शुरू किया और सीधा 5% से लेकर 5.5% से लेकर अभी 11% के आसपास का पहुँच चुके हैं, लगभग दुगुना अपना जो होता है स्टेक होल्डिंग बना चुके हैं। तो यहाँ पे आप लोग सोच सकते हो कि पैसा कहाँ से कहाँ तक फ्लो हो रहा है। और DII का बात किया जाए, यहाँ पे स्टेक होल्डिंग घटाया गया है, और हम लोग का पब्लिक का बात किया जाए तो सेम सिचुएशन यहाँ पे भी पैदा हुआ है, करेक्ट। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि कहाँ से मैं कंक्लूजन आपको यहाँ पे नहीं दूंगा, मेरा ओपिनियन खाली दे सकता हूँ कि कम्प्लीटली यहाँ पे जो FII का होल्डिंग बढ़ा हुआ है इसके पीछे काफ़ी सारा रीजन है, क्योंकि वो लोग जब तक बुलिश नहीं होंगे तब तक इतना पैसा यहाँ पे कभी डबल नहीं कर सकते एक साल में, सबसे पहली बात, करेक्ट। तो इसी सेगमेंट में देखा जाए, शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से देखा जाए तो अभी भी हम लोग को बुलिश इसमें रहना चाहिए। बट ठहर जाइए, यहाँ पे मैं प्राइस रेंज का अभी तक बात नहीं किया हूँ, मैं आगे बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं प्रॉफिट लॉस की बात करूँगा। तो प्रॉफिट लॉस के हिसाब से यहाँ पे जो भी 2018 का जो प्रॉफिट आप लोग को दिखेगा लगभग 1100 करोड़ का, 1099 करोड़ का आप लोग को प्रॉफिट दिखेगा। फिर मार्च 2019 में 3000 करोड़ का प्रॉफिट दिख जाएगा। तो यहाँ पे मार्च 2020 में बात किया जाए तो 68 करोड़ का सीधा, मतलब लगभग आप लोग बोल सकते हो कि बहुत कम हो गया, एक सीधा 4 डिजिट से 2 डिजिट तक आ गया, जो कि यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ। तो प्रॉब्लम एक्चुअली में कहाँ हुआ है उसको जानने के लिए हम लोग एक बार इसको यहाँ पे जो क्वार्टरली रिजल्ट है यहाँ पे हम लोग को जाना पड़ेगा। तो क्वार्टरली रिजल्ट में आप लोग को दिखेगा जो मटेरियल कॉस्ट है, ओके, ये जो मटेरियल कॉस्ट है यहाँ पे जो 51 फिर 68% था, ये सीधा 204% में चला गया, करेक्ट, जो कि मार्च 2020 का आप लोग रिजल्ट देख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे जो मार्च 2020 में 204% का जो मटेरियल कॉस्ट हुआ, उस हिसाब से सेल्स में इम्प्रूव नहीं हुआ है। दिसंबर 2019 का जो सेल्स है 394 है और यहाँ पे जो मार्च 2020 का जो सेल्स है that is 374। इसका मतलब क्या हुआ कि कंपनी अपना जो रॉ मटेरियल है उसको तो खरीद लिया, लेकिन उसको यूटिलाइज नहीं कर पाया। अगर भी यूटिलाइज किया उसको सेल नहीं कर पाया। तो प्रॉब्लम यहाँ पे हुआ है, जो कि ऐसा तो नहीं है कि ग्राफाइट बहुत टाइम रहने के बाद यहाँ पे सड़ जाएगा, ये कुछ भी हो जाएगा, कभी ना कभी टाइम आएगा। मानता हूँ कि इन्वेंट्री कॉस्ट बढ़ जाएगा, but still there is a hope कि हम लोग को आगे इसमें बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। और यहाँ पे ROC हम लोग देखना नहीं चाहिए। आप लोग बोलोगे कि यार ROC सबसे पहले आप लोग बात करते हो, लेकिन अभी क्यों नहीं बात किए, because ROC यहाँ पे 0.15 माइनस में है। अगर आप लोग कंपेयर करोगे तो नीचे में अगर इसका ROC है, अगर ऑन एन एवरेज 5 ईयर्स का देखा जाए that is 48.67, आपका ग्राफाइट इंडिया से भी ज़्यादा, ओके, आपका पानासोनिक कार्बन से भी बहुत ज़्यादा, लगभग दुगुना से भी ज़्यादा। और ये यहाँ पे चीज़ प्रॉब्लम शुरू हो गया था। तो और एक चीज़ आप लोग देख सकते हो कि नीचे में आके आप लोग यहाँ पे ROC जो है रेशियोज में, तो यहाँ पे जो कम्प्लीटली ROC आप लोग देखोगे तो 139% था आपका 2019 में, जो कि पूरा कंप्लीट जीरो हो गया, करेक्ट। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम था, जैसे कि हम लोग बात की कि सेल्स में इंप्रूव नहीं हुआ है। तो इस जब तक सेल्स भी इंप्रूव हो जाएगा, और उम्मीद करते हैं कि हो जाएगा, कोई कुछ नहीं होने वाला, तो प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व होने के लिए कोशिश में है, करेक्ट। और ये था हम लोग का फंडामेंटल एनालिसिस। और सीधा मैं चलता हूँ अभी टेक्निकल पे, बिना टाइम वेस्ट के, ज़्यादा टाइम हम लोग फंडामेंटल पे ले लिए। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन और थोड़ा सा ऊपर जाने के लिए कोशिश कर रहा है। In the case of the 5, 8, 13 1 day chart, 1 day time frame का चार्ट की बात कर रहा हूँ। 1 वीक का बात किया जाए, यहाँ पे बहुत अच्छा कंसोलिडेशन हो रहा है और यहाँ पे जब भी ब्रेकआउट होगा बहुत खतरनाक ब्रेकआउट होने वाला है, ये आप लोग ध्यान में रख लो, करेक्ट। और ब्रेकआउट किस तरफ होगा वो भी मैं बात करूँगा आगे। और यहाँ पे एक क्या बोलते हैं इसको, एम पैटर्न, भी पैटर्न, जो रिवर्स भी पैटर्न जो भी है, यहाँ पे रिकवरी हो सकता है, ये मैं उम्मीद के साथ बोल सकता हूँ, because इसका जो डाउन मूव है ये टूटता हुआ नज़र आ रहा है, इसका जो इंटेंसिटी टूटता हुआ नज़र आ रहा है। आइदर यहाँ से कंसोलिडेशन हो सकता है लंबा टाइम तक, अदरवाइज यहाँ से अच्छा खासा उछाल दिखा के आगे भी बढ़ सकता है। तो यहाँ पे हम लोग का एक कंक्लूजन तो निकल गया कि कंसोलिडेशन हो रहा है और इसका जो ब्रेकआउट बहुत जल्दी संभव है, और जब भी ब्रेकआउट होगा काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट होगा। और फंडामेंटल के हिसाब से जितना लग रहा है कि ऊपर की तरफ ही ब्रेकआउट होने वाला है, करेक्ट। और यहाँ पे फिर से हम लोग बात करेंगे इसका जो हम लोग का लॉन्ग टर्म विजन में, तो लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से ज़्यादा कुछ बिगड़ा नहीं हुआ है और अभी भी यहाँ पे उम्मीद बना के रख सकते हो आप लोग। और यहाँ पे जैसे कि आप लोग अगर चैनल के साथ जुड़े हुए हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं जुड़ा हो तो जुड़ जाइए, सो that मैं आपको एक चीज़ अपडेट कर दूंगा कि 1377 1378 का लेवल अगर पार होता है तो यहाँ पे अच्छा खासा ब्रेकआउट आप लोग को मिल सकता है, करेक्ट। ये जब भी लेवल पहुंचेगा आप लोग के सामने चार्ट है, आप लोग ऐसे भी अपडेट ले सकते हो। बट if आप लोग को अगर हेल्प चाहिए तो मैं उसमें पोस्ट में आपको जो कम्युनिटी पोस्ट में उसमें मैं पोस्ट कर दूंगा, करेक्ट। तो ये वाला चीज़ है, यहाँ पे एक रेंज मिल गया कि 1377, ओके। तो यहाँ पे और एक चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि कैंडल स्टिक है, सबसे पहले बताना चाहूँगा, यहाँ पे एक गैप डाउन ओपनिंग, ठीक है, ये वाला गैप डाउन ओपनिंग कभी ना कभी तो फिलअप होगा, करेक्ट। और यहाँ पे जितना गैप अप ओपनिंग हुआ है ये भी कभी ना कभी फिलअप होगा। तो कन्फ्यूजन यही है कि नीचे की तरफ पहले आके ऊपर जाएगा कि ऊपर की तरफ पहले जाके नीचे आएगा। और मेरा आंसर है कि ये नीचे वाला जितना छोटा छोटा है, ओके, छोटा जितना गैप अप है उसको पहले कंप्लीट करेगा, फिर अपना जो मूवमेंट है ये ऊपर की तरफ यहाँ तक जा सकता है। जो शॉर्ट टर्म आप लोग का टारगेट लेना चाहिए तो अभी के लिए कंप्लीट 560 ये वाला लेवल को आप लोग ध्यान रख सकते हो। अगर 560 में आप लोग एंट्री करते हो तो यहाँ पे सीधा आप लोग लगभग दुगना का रिटर्न आराम से ले सकते हो with in 1 to 2 months, correct. और यहाँ पे आप लोग और एक चीज़ बता सकता हूँ, मैं बता सकता हूँ, अगर आप लोग रिस्क लेना नहीं चाहते हो क्योंकि मार्केट का मूवमेंट किसी भी तरफ हो सकता है, राइट। तो आप लोग यहाँ से भी अगर आप लोग पिक करते हो, ज़्यादा क्वांटिटी में पिक मत करना, ओके, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है पहले ऊपर जाके फिर वापस नीचे आ सकता है। अगर ये ऊपर जाएगा और ये वाला जो लेवल आपको मैं बताया आपकी 1170, तो यहाँ से आराम से निकल जाओ क्योंकि आप लोग सेफ निकलना ही सही है। फिर जब भी ये फिर से 500 और 50 560 तक आएगा तब लोग आप लोग उठा सकते हो, इसको पिक कर सकते हो। मैं आपको दोनों तरफ का बात बता दिया कि यहाँ से भी पिक करके आप लोग भी निकाल सकते हो, यहाँ पे नीचे एवरेज करके, और दूसरा है वेट भी कर सकते हो 551 तक, सो that आपको और अच्छा रिटर्न मिल सके, करेक्ट। और यहाँ पे निफ्टी के साथ कोरिलेशन इसका है 0.04, मैं आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट लिया था, 0.04 इसका निफ्टी का कोरिलेशन है, आप लोग देख सकते हो। तो निफ्टी कहीं पे भी जाए HEG को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो इंडिपेंडेंटली आप लोग को निफ्टी और HEG limited का सोचना चाहिए, सोचना नहीं चाहिए कि निफ्टी कहीं पे भी जाए, हम लोग को क्या पता HEG limited में उसका रिलेशन ही नहीं है ज़्यादा, ठीक है। और डाइवर्जेंस इसमें बना नहीं हुआ था तो उसका चार्ट मैं सामने नहीं लाया हूँ। और ये जो हम लोग का फाइनलाइज है, हम लोग का जो बोल सकते हो कि स्टॉकेस्टिक RSI में अभी तक कोई भी बाइंग सिग्नल कंप्लीटली नहीं आया हुआ है, उल्टा सेलिंग सिग्नल आया हुआ है। तो इस हिसाब से आप लोग इसी का ऊपर ही डिसीजन ले सकते हो। तो कम्प्लीटली ये एक बुलिश ट्रेंड में आने वाला है, बहुत अच्छा बुलिश ट्रेंड में आने वाला है, तो उसी हिसाब से आप लोग का इन्वेस्टमेंट प्लान कीजिएगा। तो ये था हम लोग का आज फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस। कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो एक बार लाइक कर दीजिए, सो that हौसला बना रहता है यार हम लोग का।
और काफ़ी मेहनत लगता है और आप लोग का सपोर्ट के हिसाब से हम लोग आगे बढ़ते हैं, करेक्ट। और आपका अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का ख्याल रखिए और अगले वीडियो के लिए, अगले एनालिसिस के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you so much.